कर लें सर शुरू आपकी अनुमाख्य। नमस्कार दोस्तो शिरी आजे माखन जी ने, शिरी अभिनाश पांडे जी ने, मैंने और सब साथियों ने पिछले 24 घंटे में राजस्थान प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के विधायक साथियों से मुझूदा राजनितिक परिस्थिती पर गहन मंत्रना की है। पिछले 48 घंटे में शिरी सचिन पाइलेट से कॉंग्रेस नेत्रितव ने अनेको बार वारतालाप और चर्चा की है। कॉंग्रेस के संग्थन प्रभारी महासचिव शिरी केसी वेनु गोपाल जी से, कॉंग्रेस कारे समीती के कई वरिश सदस्यों से और कॉंग्रेस नेत्रितव से उपमुख्य मंत्री शिरी सचिन पाइलेट से उन्होंने कई बार मौजूदा राजनितिक परिस्थिती पर चर्चा भी की है। एक बार फिर सब विधायकों से मंत्रना करने के बार भारतिये राश्चिये कॉंग्रेस की और से समेच शिरी सचिन पाइलेट के जो प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्षपी हैं मुख्य मंत्री होने के साथ साथ हम कॉंग्रेस पार्टी के सभी विधायकों से ये अपील करते हैं के कॉंग्रेस पार्टी की सरकार राजस्थान की जनता की सेवा के लिए निर्वाचित हुई है व्यक्तिगत प्रतीस परधा वाजिब हो सकती है पर राजस्थान व्यक्तिगत प्रतीस परधा से बड़ा है राजस्थान की जनता के हित राजस्थान की तरक्की राजस्थान में कोरोना से लड़ाई राजस्थान के जन्मानश के तक एक-एक कोने तक प्रगती पहुंचाना हर व्यक्ति से वो चाहे मुख्यमंत्री हो या उप मुख्यमंत्री हो विधायक हो या मंत्री हो उनसे बड जो कुछ देर बाद शुरू होगी, मैं एक बार फिर सब विधायक मंत्रियों, उपमुख्य मंत्री, सब साथियों से यह अनुरोद करूँगा कि वो इस विधायक दल की बैठक में शामिल हों, कॉंग्रेस की सरकार को मजबूत करने और राजस्थान की प्रगती में भागीदार बनने के लिए आगे आएं शामिल हों यही पार्टी के प्रती, सरकार के प्रती और राजस्थान की बहादूर जनता के प्रती सक्ची सेवा और निष्ठा का परीचे होगा हम सब हर बात में इकठे हैं मैं ये मानता हूँ कि कभी कभी वैचारिक मतभेद उत्पन हो जाता है जो प्रजातांत्रिक प्रणाली में सभाविक है प्रंतु वैचारिक मतभेद पैदा होने से चुनी हुई अपनी ही पार्टी की सरकार को कमजोर करना या भारतिय जनता पार्टी को खरीद फरोख्त का मौका देना अनुचित है गैर वाजिब है और हर साथी कॉंग्रेस पार्टी में वो कितने भी बड़े पद पर हो कॉंग्रेस की सरकार में कितने भी बड़े पद पर हो वो इस राय मश्वरा को दोस्ताना अंदाज में लेकर आतमसात करेंगे कॉंग्रेस की चुनी हुई सरकार राजस्तान की जनता की सेवा के लिए है और अगर कोई मतभेद है तो कॉंग्रेस पाल्टी के कॉंग्रेस आला कमान के सब दरवाजे समेच शिरी सचिन पाइलेट के सब विधायक साथियों के लिए सदैव खुले थे, खुले हैं और सदैव खुले रहेंगे आईए बैठकर वारतालाब कीजिए अगर कोई समस्या है तो श्रिमती सोनिया गांधी जी और राहुल गांधी जी के नेत्रितव में हम उस समस्या का निदान निकाल लेंगे प्रन्तु, व्यक्तिगत प्रतिस्वर्धा के चलते, कॉंग्रेस पालिटी की सरकार को एस्थिर करना या राजस्थान के लोगों ने जो पांच साल के लिए भारतिय राष्ट्रे कॉंग्रेस को चुना है उसको कमजोर करना ना वाजिब है ना उचित है और ना लोगों की सेवा और निश्ठा के अनुरूप है इसलिए एक बार फिर मैं सब विधायक मित्रों से यह आगरे करूँगा कॉंग्रेस विधायक दल की बैठक में शामिल हो अपना पक्ष पार्टी की फोरम पर रखे ना कि पार्टी की फोरम के बाहर और हर चीज़ का हल निकालने के लिए हम खुले मन से तयार हैं धन्यवाद एक बात में और जोड़ना चाहूँगा और फिर आपका सवाल दूँगा कुछ देर पहले ही एक ट्वीट के माध्यम से भी मैंने कहा कि भारतिये जन्ता पार्टी के तीन अगरिम विभाग है फ्रंटल ओर्गेनाईजेशन है बीजेपी की एक फ्रंटल ओर्गेनाईजेशन है इंकम टैक्स डिपार्टमेंट एक है एंफोर्समेंट डारेक्टरेट और एक है CBI जब भी प्रजातंत्र की हत्या मोधी सरकार और भाजप्पा को करनी होती है तो भाजप्पा के ये तीनों अगरिम विभाग सबसे पहले आगे आकर खड़े हो जाते हैं कल देर रात और आज सुबह से भाजप्पा के वो अगरिम विभाग एक बार फिर राजस्थान की वीर भूमी पर कायरता दिखाने के लिए उतर आए हैं दुर्भावना और गलत मन्शा से कॉंग्रेस पार्टी के सातियों पर आज सुबह से ही मोधी सरकार ने प्रधान मंत्री जी ने अमिच शाह जी ने और भाजप्पा सरकार ने इंकम टैक्स की रेट शुरू करवा रखी हैं कॉंग्रेस के पदादिकारियों पर पर एक बात जान ले मोधी सरकार अभी इंकम टैक्स आया है फिर एडी आएगी क्योंकि पैसे के बल पर भी सत्ता के बल पर भी वो राजस्तान की चुनी हुई सरकार को और राजस्तान के बहादूर विधायकों की निश्टा को नहीं करीद पा रहे थे तो अब उन्होंने income tax और ED को वो ले आए हैं ED अभी नहीं आया है तो दोपहर तक आ जाएगा और CBI कितनी देर में आएगी यह आप खुद निरने कर लीजेगा हम भाजप्पा के इस दुरभावना, रंजिश और बदले की भावना से income tax और ED के पीछे खड़े होकर वार करने की इस पूरी प्रकरिया की कड़े शब्दों में निंदा करते हैं भाजप्पा लोगतंत्र को की मंडी में खरीदने की कितनी भी कोशिश करे राजस्थान की बहादूर धर्ती उनकी हर इस प्रकार के शड़ियंत्र को विफल करने वाली है धन्यवाद आदर्णिय मित्र हर बात जो पार्टी के अंदर का वारता लाप है उसे टेलिविजन पर या आखबार में चर्चा करना अनुशाशन के अनुरूप नहीं हो सकता प्रन्तु शिरी सचिन पाइलेट जी से भी और दूसरे साथियों से भी कॉंग्रेस आला कमान द्वारा एक बार नहीं पिछले 42 घंटे में 48 से 42 घंटे में अनेकों बार बात की गई है मैंने आपको तीन व्यक्तियों के नाम भी बताई कॉंग्रेस के संग्थन प्रबारी महासचिव शिरी केसी वेनुगोपाल जी द्वारा कॉंग्रेस कारे समीती के एक सबसे वरिश सदस्य जो पूरो केंद्रिय मंत्री हैं उनके द्वारा और कॉंग्रेस आला कमान के द्वारा उनसे कई बार वारता लाप हुई है और कहा गया है कि खुले मन से अगर आपका कोई मतभेद है तो आप आकर उसे पार्टी की फोरम पर रख सकते हैं कोई ऐसी समस्या नहीं जिसका निदान हल नहीं निकाला जा सकता हम समेथ सचिंजी के कॉंग्रेस पार्टी के हर विधायक का सम्मान करते हैं वो हमारे साथी हैं, वो हमारे अपने हैं, वो हमारे परिवार के सदस्य हैं, हमने लंबे समय तक उनके साथ काम किया है, हमारा उनके प्रती स्नेह है, हमारा उनके प्रती आदर है, वो हमारे अपने हैं और अगर परिवार का कोई सदस्य नराज हो जाए तो वो परिवार को गिराता नहीं वो परिवार से अप रुष्ट होकर अपना गुसा प्रकट कर माबाप के साथ बैठ कर चाचा ताउ के साथ बैठ कर परिवार के साथ बैठ कर उसका हल निकालता है Congress Party के दर्वाजे खुले मन से मैं कह रहा हूँ अजे माकंधी मअठी की और से और प्रभारी महासाची पांडे जी की और से और सोनिया जी और राहुल जी की और से के वो सचिन जी हो या दूसरे विधायक हो उनके लिए Congress के दरवाजे खुले हैं पार्टी फॉरम पर अपनी बात रखें, हम की बात हर बात का हल निकालने के लिए खुले मन से तैयार करें अभी आपने सचेंजी सबेत तमाम विधायकों से अपील किये, दायरह सचेंजी इस वक्त गिल्ली में है, चार ते पांच गेंचे तो जैपूर अगर आपकी अपील करके वह आना चाहे, तो इसका मतलब विधायक जिल की बैठब क्या शाम तक के लिए आप पूस्पोर्ट कर हमारे आदर्णिय उपमंख्य मंत्री होने के साथ-साथ, जिस साथी को भी आना है, वो फोन उठाए, शिरी अविनाश पांडे प्रभारी महस्चीव यहां मौजूद है, उन्हें फोन करे और कहे, कि मैं बारा बज़े तक नहीं, या एक बज़े तक नहीं, या दो बज़े पार्टी है, क्योंकि जिस तरह से सारा विबात बड़ा है, कर नोने कहा कि तीज से जादा विधायक मेरे पास से हैं, बज़े अदर्णिय अधर्णिय साथी पहली बात तो मैं यह कहना चाहूंगा, कि कॉंग्रेस के किसी व्यक्ति की कारे करता हो, विधायक हो, सांसद हो, म मुख्य मंतरी हो, उप मुख्य मंतरी हो, उन की पोजिशन कॉंग्रेस में कभी खराब हो ही नहीं सकती, क्योंकि यह कॉंग्रेस का रवया और तरीका है ही नहीं, और इसलिए बड़े खुले मन से सोन्या जी और राहुल जी की और से मैंने पार्टी की और से ये बात आपके स्मक्ष रखी दूसरी बात मैंने सचिन पाइलेट जी का ऐसा कोई बयान नहीं पढ़ा अभी तक ना उनके ट्विटर हैंडल पे ना उनकी तरफ से कोई जारी किया गया बयान ना उनके दसकत से कोई जारी किया गया बयान ना उनके शोशल मीडिया प्लेट फॉर्म पे जारी किया गया बयान के वो बीस या पचेस या तीस या दस या पाँच अमेले लेकर कहीं चले गए हैं मैंने नहीं पढ़ा ना ही हमको इस परकार की कोई सूचना सचिन पाइलेट जी द्वारा दी गई है तो उनको ये एट्रिब्यूट करना अनुचित होगा और उनके साथ अनफेर होगा तीसरी बात कॉंग्रेस पार्टी ने खुले मन से ये कहा है वो सचिन पाइलेट जी हों वो हमारे दूसरे आदर्णिय विधायक साथ ही हों सब के दरवाजे कॉंग्रेस विधायक दल में आएं अपनी बात रखें कहीं ऐस एहमती है तो वो रखें उनकी पूरी बात सुनी जाएगी उस पर विचार किया जाएगा और उसका हल किया जाएगा यही पार्टी का अनुशाशन है यही वक्त की मांग है यही राजस्तान की मांग है और यही राजस्तान की जनता के प्रती सच्ची श्रधा और सेवा भी हो सुझे वाराजी जैसा मैं आपको कल से और आज तक श्री अजे मांकन जी ने श्री अबिनाश पांडे जी ने अनेकों विधायकों से मेरे ख्याल से अगर मैं कहूं उनका नंबर सैकड़ों तक पहुँच गया है तो गलत नहीं होगा हमने उनसे वारतालाग की है जहां जहां जो समस्याएं थी पिछली बार भी बैटकर उनका हल निकाल लिया गया था परिवार में हमारे हां हर्याना और राजस्तान में कहवत है जिसके घर में बरतन होते हैं उसी के हां खटकते हैं जहां बरतन ना हो उसके हां खटकते भी नहीं तो यह पुरानी हर्याना राजस्तान की कहवत है इसलिए परिवार में कोई समस्या उसका हल परिवार के पास निकलेगा, उसका हल कहीं और नहीं निकल सकता, अगर आप परिवार से तूटकर कहीं और जाएंगे, तो परिवार को भी नुकसान होगा और आपको भी नुकसान होगा, पर हमारे साथी बुद्धिमान है, मुझे विश्वास है कि वो ऐसा नहीं करे बीजेपी पहले जोतिरादी ते सिंधिया का वेलकम कर चुके है आप सचिन पैलेट का वेलकम करने के लिए तैयार बैठी दीजिए मुझे सूचना नहीं, जेपी नडदा जी ने आपको क्या बताया है मुझे जानकारी ने सर कल रात तक आपके ने कहा सवाल लिया है सचिन जी कि और से वारताल आपका कोई प्रस्ता नहीं आता है तो क्या पार्टी उनके खिलाब कोई एक्सें लिए देखे आदरनीय साथी जैसा मैंने आपको बताया कि पार्टी में क्या क्या डिसकेशन क्योंकि कई साथी कल से ये सवाल मुझसे भी पूछ रहे हैं पार्डे जी से भी पूछ रहे हैं माकहन साब से पूछ रहे हैं कि क्या किसी ने सचिन जी से बात की तो मैंने आपको इसलिए कहा 48 से 72 घंटे में अनेको बार सचिन पाइलेट जी से भी दूसरे साथियों से भी बात हुई उस बात का क्या-क्या मजमून है वो टेलिविजन पर कहना अनुचित होगा फिर भी एक बार सारवजनिक तोर से हमें लगा कि आपने सवाल पूछे हैं आपके साथ उतनी सूचना, सांजहा करना और जनता के साथ हमारा करता हुए है इसलिए मैंने ये सारवजनिक अपील की सर कल रात को आप दोगों ने कहा था कि सम्भीती पत्रवे 109 MLA's ने हमें सहमती दे दी है यह हमारे साथ है मुख्य मंत्री जी की और दूसरे मंत्री गणों की विधायक गणों की चीफ विप की बहुत सारे विधायक साथियों से बात हुई है कुछ रास्ते में हैं, कुछ आ रहे हैं कुछ घंटे में पहुंच जाएंगे, कुछ डेट घंटे में पहुंच जाएंगे मैं एक बात सपस्ट कर देना चाहता। को नहीं गिरा पाएंगे क्योंकि यही राजिस्तान की जन्ता का जन्मत है धन्य मुझे थैंक्यू